दोस्तों नमस्कार आज मैं आपको एक मसाला जिसको आमतर पर अपन घर में इस्तावाल करते हैं वो है जीरा इसके विश्व में कुछ जानकरी दनी की कोशिश करूँगा यह हूँ मैं शुरू से ही आप लोगों को प्रकृति से जुड़ा हुआ चीज पेड़ पोध है और उनके पत्ते उनके ज्याड और उसके फल इत्यदी के फाइदे के विश्व में मैं आपको शुरू से ही जानकरी देता आया हूँ यह तो जीरा के बारे में सभी को जानकरी है एक मसाले के तोर पर इस्तावल किया दाता है लेकिन कुछ खास बाते हैं जिसको मैं आपके समक्स रखना चाहूंगा वो यह है कि आम तोर पे 25-30 साल के बाद हमारे सरीर के जो ग्रोथ है ग्रोथ रेट कौम हो जाते हैं और हमार के जाता यह कि हमारे दीरे दीरी ज़ल और बढ़ते जाते हैं। तो हमारे सरीर में जो क्यल्शियम है हम छो काना खाते हैं अलग अलग खाने से हxicना प्रोथ इन्ता की कैलिशिआम शरीर के अंदर ना रुकर शरीर मेंन चलजा जाते हैं जिस later में कमजरी होता है एं इसमें क के करण जोडों में दर्द इत्यादी के समस्या है देखा जाता है तो जीरा एक ऐसा चीज है अगर जीरा अपन सुबह रोज एक चम्मच सब्सक्राइब खाते हैं तो सरीट से यह जो कैलिशियम बाहर निकल जाते हैं इसको रोग के रखने की चम्ता जीरा में है कि दूसरी बात है अगर आपको लगातर जोडों में दर्द होता है तो इसमें बैठी आजवाइन और जीरा सौंफ को बराबर मत्रा में पीश कर उसका चुर्ण को आप रोज पनी के साथ लें तो जोडों के दर्द आपके खत्म हो जाएगे दूसरे चीज़े की जीरा में एक ऐसे कट्व पाए जाते हैं एक ऐसा चीज है जो आपके बालों को यह पोशन देता है बाल जड़ना रुशी इत्यदी जो समस्या है और खासकर करके बाल में चमक लाने में जीरा का एक महत्तुन भूमिता है जीरा का पेस्ट आप बना ले है तो आप देखेंगे कि आपके बालों में चमक और बाल भी शक्त होता है और लंबे भी होता है तुरसरे चीज़े यह जीरा एक आंटी एजिंग है जीरा में मौजब जो वेटामिन इस है यह शरीर के भीतर आंटी एजिंग प्रक्रिया को शक्रिया करते हैं तो अगर तो आपके घूम में जो जो चर्म है इसमें जुरिया पर ना भी बंद हो जाते हैं। सवाल यह है कि आप इसको सबन कैसे करें सब्सक्राइब जीरा आप चोबा सकते हैं पानी के साथ इसका डास्ट बना करके उसको भी खा सकते हैं और शाथ-शाथ इसका पेस्ट भी बना करके खा सकते हैं सबसे बहतर चीज यह होता है कि आप एक चम्मच जीरा को चार लेटर पानी में अच्छे से उबाल लें और उसको ठंडा करके रखें और जब जब आपको प्यास लगती हैं आप इसको पीएं तो इसमें फाइदा मिलेगा और अंतमें जीरा आप सेवन कब ना करें करें अ क्या थो विरियोट के दो रहना हां आप येका सेवन ना करें कि यह ज्यादा ब्लीडिंग करवाता है अब Charta 21 backyard यह जो नहीं पहला है अ और उनका पहला ऑच थि elle is playing जिरा का सेवन ना करें क्योंकि यह सेवन करने से बच्चा जल्दी भी हो जाता है तो यह जिरा के पुछ गून में आपके समक्ष रखा आसा है कि यह आपको पसंद आया होगा क्योंश्का